The government was baffled. Baffle होना मतलब चकरा जाना, चौंक जाना। सरकार बड़ी चौंक गई, चकरा गई, ये क्या हो रहा है? सरकार असहाय थी और अब वो चौंक भी गई, चकरा गई। The prosecutor requested the जज to postpone the trial. Prosecutor मतलब क्या होता है? वकील, सरकारी वकील। अभियोजन का जो वकील होता है, सरकारी वकील, उसने जज महोदय से अनुरोध किया कि महोदय, इस भीड़ को देखते हुए आपसे अनुरोध है कि ये जो कोर्ट में जो केस चल रहा है, मुकदमा चल रहा है, उसे स्थगित कर दो। टू पोस्टपोन मतलब स्थगित करना, टू पोस्टपोन मतलब स्थगित करना, और टू एडवांस मतलब क्या होता है? पहले कर देना। My journey to Bombay has been advanced by two days, मतलब बॉम्बे की जो यात्रा थी जिस तारीख की तय थी उससे दो दिन पहले अब मैं जा रहा हूं। And my journey to Bombay has been postpone by two days, मतलब दो दिन बाद, दो दिन के लिए स्थगित हो गए। तो पोस्टपोन का उल्टा होता है एडवांस होना, पूर्व कर लेना, पहले कर देना। So here what happens is, अब सरकार चकरा गई ये घटनाक्रम को देखकर। इतनी चकरा गई कि जो सरकारी वकील था, सरकारी अभियोजन था, प्रोसिक्यूटर मतलब सरकारी वकील, टू प्रोसिक्यूट मतलब आरोप लगाना, केस करना। तो सरकार की ओर से जो केस करते हैं वकील, वो प्रोसिक्यूटर कहलाते हैं। जो सरकार की ओर के वकालत करते हैं, उन्होंने न्यायाधीश को प्रार्थना कर दी कि महोदय ये इस केस को स्थगित करो, ट्रायल को स्थगित करो, इतनी भीड़ आ गई है। Apparently the authorities wish to consult their superiors. Actually ऐसा लगता है, ये साफ महसूस हो गया कि स्थगन मांग कर, अपेरेंटली मतलब ये स्पष्ट था जो दिखाई दे रहा था कि ये जो स्थगन मांग रहे थे, पोस्टपोनमेंट मांग रहे थे, वो शायद ये लोग अपने ऊपर के अधिकारियों से कंसल्ट करने के लिए समय चाह रहे थे एक्चुअली, कि क्या करें, उनको समझ में नहीं आ रहा था, क्या बोलें क्या करें। तो इनको कुछ समझ में नहीं आ रहा था, असहज हो गए थे, चकरा गए थे, बैफल्ड हो गए थे। तो समय चाहिए था ताकि सरकार के उच्च अधिकारियों से बात करके आगे का रास्ता निकालें कि आगे क्या करना है। इसने तो पूरी अवहेलना कर दी हमारे आदेश की। गांधी ने तो अवहेलना की ही, कोर्ट ने उनको आदेश दिया कोर्ट आओ, पर ये हजारों जो किसान आ गए हैं बड़ी संख्या में, इन्होंने जो अवहेलना की है, भीड़ लगा दी, इसका क्या होगा? और यदि कुछ कार्रवाई नहीं करेंगे तो ऐसी भीड़ दिनों दिन बढ़ती जाएगी, अर्थात अंग्रेजी सत्ता को दिनों दिन चुनौती बढ़ती जाएगी। ये डर था अंग्रेजों को। तो अंग्रेजों ने कहा, वकील ने जज को कहा कि जज महोदय कुछ दिन स्थगित कर दीजिए, एक्चुअली इसके पीछे इरादा क्या था? उनका इरादा था कुछ समय मिलना। They wanted some time so that they can consult their authorities, right? Gandhi protested against the delay. Delay माने विलंब। टू प्रोटेस्ट करना मतलब विरोध करना। गांधी ने इस केस के मामले में किसी भी तरह के स्थगन का विरोध किया। उनको पता था कि स्थगन करने से मामला थोड़ा सा बदल जाएगा, भीड़ चली जाएगी तो भीड़ का दबाव भी नहीं रहेगा अंग्रेजों पर, और अंग्रेज कुछ भी करने को फिर फिर से अपनी शक्ति दिखाने लगेंगे। और भीड़ बार बार आती भी नहीं है। लेकिन ऐसा नहीं था उस समय तो गांधी के कहने पर जितनी बार भीड़ उन्होंने चाही उतनी बार भीड़ आई, ना बुलाने पर भीड़ आती थी, जैसा यहां हुआ चंपारण में। तो Gandhi protested against the delay. To protest मतलब विरोध करना, डिले माने विलंब। He read a statement pleading guilty. ये देखिए, ये बहुत महत्वपूर्ण चीज है। उन्होंने एक वाक्य पढ़ा जज के सामने। सामान्यतः जज के सामने जो अपराधी के रूप में खड़ा किया जाता है, जिसे जिसमें यहाँ पे गांधी थे अपराधी, तो वो उस क्या कहता है? नहीं मैंने अपराध नहीं किया, नहीं मैंने गलत नहीं किया, नहीं जो आरोप आप मुझ पे लगा रहे हो गलत है, ये जो घटनाक्रम, ये जो कहानी आप बता रहे हैं वकील महोदय गलत है। अपराधी यही तो कहता है ना बचने के लिए, अपने बचाव में वो पहली बात तो ये कहता है कि मैं अपराधी हुई नहीं, मैंने गलत किया नहीं। लेकिन यहाँ गांधी, उन्होंने कहा कि हाँ मैं गलत हूं। गांधी ने इस देरी का विरोध ही नहीं किया, बल्कि उन्होंने एक वक्तव्य भी पढ़ा जिसमें उन्होंने अपना अपराध स्वीकार किया। अपराध स्वीकार किया मतलब माना मैं अपराधी हूं। और न्यायालय को क्या कहा, किस बात का अपराधी हूं? सुनिए। He was involved, he told the court. उन्होंने कहा हाँ मैं इस घटना में मेरा संबंध है। He was involved, he told the court in a conflict of duties. Conflict मतलब क्या होता है? कॉन्फ्लिक्ट मतलब टकराहट, कर्तव्यों की टकराहट में मैं उलझ गया था। मेरे सामने कर्तव्यों की टकराहट की समस्या थी। इसके क्या मायने हुए? It's a beautiful Phrase written in inverted comma as said by Gandhi to Louis Fischer. Louis Fischer ने पूछा होगा गांधी से कि आपने फिर वहाँ ऐसा क्यों किया, और जज ने भी पूछा होगा, पर इससे पहले कुछ होता, गांधी ने खुद कहा मैंने अपराध किया है महोदय, और मैंने अपराध इसलिए किया है क्योंकि यहाँ पर मेरे लिए कर्तव्यों की टकराहट की समस्या थी। कौन से कर्तव्य की बात कर रहे थे? Number one, on the one hand not to set a bad example as a law breaker. एक और मेरा कर्तव्य था, कर्तव्य था कि मैं कानून तोड़ने का एक गलत उदाहरण पेश ना करूँ। Not to set a bad example, एक बुरा उदाहरण किस चीज का? एज ए लॉ ब्रेकर, कानून तोड़ने वाले के रूप में एक बुरा उदाहरण मैं पेश नहीं करना चाहता था। तो एक तो कर्तव्य मेरा था कि कानून तोड़ने का काम ना करूँ क्योंकि इससे गलत उदाहरण आएगा, और दूसरा और मेरे सामने समस्या थी मानवीय एवं राष्ट्रीय सेवा, ह्यूमैनिटेरियन एंड नेशनल सर्विस। ये दो कर्तव्यों की समस्या थी, मैं इसको पकड़ूं या इसको पकड़ूं, इस कर्तव्य का परिपालन करूँ या इस कर्तव्य का परिपालन करूँ। ये वो जज को कह रहे हैं, मैं अपराधी हूँ जज महोदय, मेरे सामने समस्या यही थी, कर्तव्यों की समस्या, दोनों मेरे कर्तव्य हैं, पर जैसी स्थिति थी दुर्भाग्य से मैंने दोनों कर्तव्यों का पालन एक साथ नहीं कर सकता था। दोनों में से किसको प्राथमिकता दूँ, यह समस्या थी। और पहली समस्या, पहला कर्तव्य क्या था? कानून न तोड़ने का समस्या, क्योंकि इससे गलत उदाहरण पेश होगा। और दूसरी समस्या मानवीय और राष्ट्रीय सेवा, for which he had come, जिसके लिए मैं यहाँ आया हूँ। मैं असली में तो यहाँ मानवीय सेवा के लिए आया हूँ, क्योंकि किसानों के साथ बड़े अमानवीय काम हो रहे हैं। राष्ट्रीय सेवा के लिए आया हूँ क्योंकि मेरे देश के किसानों के साथ जो गुजर रहा है उसके खिलाफ खड़े होना एक राष्ट्रीय सेवा है। तो मैं इस जिस काम से आया हूँ उस काम, उस उद्देश्य, उस कर्तव्य और कानून तोड़ने के कर्तव्य, कानून न तोड़ने के कर्तव्य के बीच की समस्या से उलझ गया हूँ। He disregarded the order to leave. उन्होंने कहा मैंने जिला छोड़ने का आदेश जो है उसे मैंने डिसरिगार्ड किया, मैंने उसे नहीं माना, उसकी अवहेलना की। He disregarded the order to leave not for want of respect for lawful authority, for want of, want माने क्या होता है? चाहना। I want money, I want fame, तो वांट माने चाहना। लेकिन फॉर वांट ऑफ का दूसरा अर्थ, ये एक फ्रेज है, फॉर वांट ऑफ मतलब की कमी के कारण, फॉर वांट ऑफ मतलब की कमी के कारण।
He disregarded the order to leave. मैंने छोड़ने की, गांधी ने छोड़ने के आदेश को की अवहेलना की, इसलिए नहीं, not for want of respect, इसलिए नहीं कि वो, वो इज्जत कम होने के कारण। किस चीज की इज्जत? लॉ की, लॉफुल अथॉरिटी की बेइज्जती करने या लॉफुल अथॉरिटी की कम इज्जत हो, ऐसा मेरा इरादा नहीं था। उनको मैंने कम नहीं आंका। Not for want of respect, for want of मतलब की कमी के कारण। तो यहाँ पर क्या होगा? लॉफुल अथॉरिटी की इज्जत की कोई कमी के कारण मैं जिला छोड़ने की जो जिल आदेश था उसकी जो अवहेलना की, ऐसा ना सोचें। मैंने जो आदेश की अवहेलना की उसके पीछे कुछ और कारण है। But in the obedience to higher law for our being. इसका मतलब क्या हुआ? इन ओबीडियंस, ओबीडियंस मतलब क्या होता है? ओबीडियंस का अर्थ होता है कि आज्ञाकारी होना। I am obedient servant of my parents, मैं अपने पालक का आज्ञाकारी पुत्र हूं। Obedient son of my parent, obedient servant of the government, मैं सरकार का एक आज्ञाकारी कर्मचारी हूं। Obedient, so obedience, but in obedience to higher law of our being. इसका अर्थ क्या हुआ? इसका अर्थ यह हुआ कि मैं कानून सम्मत शासन के प्रति सम्मान के अभाव के कारण नहीं, मैंने जो आदेश जाने के आदेश की, यहाँ से निकल जाने के आदेश की जो अवहेलना की है, वो कानून सम्मत लॉफुल अथॉरिटी शासन के प्रति सम्मान में कोई कमी हो, इसलिए मैंने आदेश की अवहेलना नहीं की। सम्मान मैं पूरा करता हूं शासन का, कानूनी रूप से काम करने वालों का, लेकिन मैं इसलिए अवहेलना कर रहा हूं हमारे अस्तित्व के और भी बड़े कानून की आज्ञाकारिता के लिए, for our own existence, for being, obedience to the higher law of our being. Being माने अस्तित्व, हायर लॉ और ऊँचा कानून, हमारे अस्तित्व को लेकर जो और ऊँचा कानून है, उसकी आज्ञाकारिता के लिए, ओबीडियंस मतलब आज्ञाकारिता के लिए और अंतरात्मा की आवाज के लिए। अब देखिए, अंतरात्मा की आवाज means he says that our voice of conscience, conscience माने अंतरात्मा। अंतरात्मा आप समझते हैं अच्छी तरह, अंदर की आवाज। कई बार ऐसा मौका आता है जब समझ में नहीं आता कि क्या निर्णय लिया जाए, क्या किया जाए, और ऐसी स्थिति में आप प्रश्न का उत्तर अपने अंदर से छोड़ देते हो और फिर जो अंदर से आवाज आती है, एक एक फील आती है, उसे अंतरात्मा की आवाज कहते हैं। So voice of conscience, voice मैंने आवाज। तो मैंने आदेश की अवहेलना क्यों की है? क्योंकि मेरे अंतरात्मा की आवाज कहती है कि जिला मत छोड़ो, यहाँ से मत जाओ। और साथ ही ऐसी आवाज क्यों आ रही है? क्योंकि ये ज़्यादा बड़ा कानून है, ज़्यादा ऊंचा कानून है, जिसके तहत ये अस्तित्व की लड़ाई है, हमारे अस्तित्व की लिए लड़ाई है, और बड़े कानून, ऊंचे कानून की मैं आज्ञा मानूंगा। आपका कानून और ये कानून, ऊंचे कानून के बीच में जो टकराहट हो रही है, उसमें मैं ऊंचे कानून को मानूंगा, उसमें मैं कॉन्शियंस की आवाज़ को मानूंगा। मैंने आपके आदेश की अवहेलना इसलिए नहीं कि आपकी इज्जत कम करता हूँ, आपकी भी बखूबी इज्जत करता हूँ, एक कानून आ, के सम्मत शासन के प्रति सम्मान रखता हूँ, लेकिन अंततः मुझे अपने अंतरात्मा की आवाज़ को सुनना होगा। तो इस प्रकार ये दो कर्तव्यों के बीच के टकराहट में उन्होंने अंतरात्मा की आवाज़ से उत्तर निकाला, खोजा अपने अंदर से और महसूस किया कि नहीं, मुझे जिला नहीं छोड़ना चाहिए, आदेश की अवहेलना करनी चाहिए। और इसलिए मैं कहता हूं महोदय कि हाँ, मैं एक अपराधी हूं, मैंने गलत कार्य किया है, क्योंकि कानून की नज़र में मैंने गलत काम किया है। कानून ने मुझे आदेश दिया जिला छोड़ो, मैं नहीं छोड़ा, तो गलत तो है। कितनी अजीब स्थिति होगी देखिए। So not for want of respect, want of respect मैंने आपको बताया, for lawful authority, but in the obedience to the higher law of our being, the voice of conscience. And he asked for the penalty due. और फिर उन्होंने उचित दंड की मांग भी कर दी। उन्होंने कहा महोदय मैं अपराधी हूं, मुझे समुचित दंड दीजिए, क्या सजा है बताइए, मैं उसका पालन करूंगा। ऐसी स्थिति में आप सोचिए वकील जज महोदय की क्या स्थिति हो गई, पुलिस की क्या हालत हो गई। एक व्यक्ति अपने को अपराधी कह रहा है जिसने कुछ ऐसा गलत काम नहीं किया है, उसने भीड़ नहीं बुलाई, कोई हिंसा नहीं हुई, कोई अत्याचार नहीं हुआ, कोई लड़ाई झगड़ा नहीं हुआ, और उसमें कहता हाँ मैं अपराधी हूँ, केवल इस बात का अपराधी कि आपके आदेश का मैंने पालन नहीं किया बाहर छोड़ जाने का। अब अंग्रेज पशोपेश में चकरा गए, जिसे मैंने कहा ब्रिटिश वेयर बैफल्ड।
They could not know what to do. तो गांधी की एक खासियत थी, हर बार उन्होंने अंग्रेजों को ऐसी स्थिति में डाला जहां अंग्रेजों को समझ में नहीं आता था क्या करें। और यही गांधी की सफलता का एक बहुत बड़ा राज है। He always succeeded in putting the British to a corner, to a situation where we did not know what to do, how to come out of this situation. The magistrate announced that he would pronounce the sentence after a two-hour recess. Magistrate यानी जज ने अनाउंस किया, घोषणा की कि वह टू प्रोनाउंस द जजमेंट मतलब फैसला सुनाना, वो दो घंटे के रिसेस के बाद फैसला सुनाएगा, अर्थात दो घंटे का गैप। उस गैप में वो अपना दलीलें पढ़ेगा, समझने की कोशिश करेगा, यानी कुछ समय लगेगा। तो वो समय रिसेस मतलब आप स्कूल में सुनते हैं पंद्रह मिनट का रिसेस हुआ, उसकी स्पेलिंग होती है R E C E double S. Recess मतलब break. There is a recess of fifteen minutes, there is a break of fifteen minutes के बदले हम कहते हैं there is a recess of fifteen minutes. So the जज सेड, और टू प्रोनाउंस करना मतलब फैसला सुनाना, और प्रोनाउंस मतलब उच्चारण भी। Don't pronounce my name incorrectly, मेरे नाम का गलत उच्चारण मत करो। तो जज ने क्या कहा? Announce that he would pronounce sentence मतलब सजा, और सेंटेंस मतलब क्या होता? वाक्य। तो यहां I have been sentenced to five year jail, मुझे पांच साल की सजा हुई है। टू सेंटेंस मतलब सजा देना, टू सेंटेंस मतलब सजा देना। तो यहां पर देखिए, magistrate announced that he would pronounce sentence after a two hour recess, दो घंटे के ब्रेक के बाद वो सजा की घोषणा करेगा। And ask Gandhi to furnish bail for those 120 minutes, और गांधी से कहा कि इस 120 मिनट के लिए जमानत दे, क्योंकि मैं एक 120 मिनट अभी आप मुक्त हो, और मुक्त हो तो उसके लिए आपको बेल मिलेगी, नहीं तो हम गिरफ्तार कर लेंगे, पर चूंकि मुक्त हो इस 120 मिनट के लिए आपको जमानत देनी होगी। देखिए, कल्पना करिए, जमानत तो आप सब जानते हैं, नीड not explain. गांधी ने जमानत देने से इनकार कर दिया। द जज asked for 120 minute bail amount from him. To furnish मतलब क्या होता है? टू फर्निश माने देना।
उसको सामने रखना। I furnished all documents in front of my principal. मैंने अपने प्राचार्य के सामने सारे तथ्य रख दिए, सारे आ, कागज रख दिए, डॉक्यूमेंट्स रख दिए। I furnished, to provide, to furnish मतलब to provide. So he furnished all the details, but here the जज says you furnish bail for those 120 minutes. Bail माने जमानत, B A I L, bail. और क्रिकेट में जो विकेट के ऊपर जो गिल्लियाँ रहती हैं उसको क्या बोलते हैं? उसको भी बेल बोलते हैं, और इसकी भी स्पेलिंग बी ए आई एल है। क्रिकेट के ऊपर विकेट्स में लगी हुई जो बेल है उसकी भी स्पेलिंग बी ए आई एल है, पर यहाँ पर बेल का अर्थ है जमानत। तो प्लीज डिपॉजिट जमानत for 120 minutes, he ordered Gandhi. Those 120 minutes is a recess time when you are free for those 2 hours. Gandhi refused. The judge released him without bail. अब जज के पास कोई चारा नहीं था। गांधी ने जब मना कर दिया तो अब क्या करें, गिरफ्तार करें। उसी गिरफ्तारी से तो बचना चाह रही थी अंग्रेजी सरकार, क्योंकि गांधी के गिरफ्तार करेंगे और गिरफ्तारी की खबर जहाँ इन किसानों को पहुंचेगी वहाँ मार काट हिंसा मच जाएगी, बहुत बड़ा नाटक हो जाएगा। इसी बात से अंग्रेज डर रहे थे। गांधी जी ताड़ गए थे अंग्रेजों की समस्या को। उन्होंने कहा मैं बेल नहीं लूँगा। अब अंग्रेजों के पास चारा क्या था, या तो गिरफ्तार करो और चारों तरफ हिंसा मच जाएगी, और या चुपचाप इसको छोड़ दो। जज महोदय ने छोड़ दिया। जो जज रिलीज्ड हिम विदाउट बेल, जज ने बिना जमानत के ही उन्हें मुक्त कर दिया। टू रिलीज मतलब मुक्त कर देना। You are, your money is released, तुम्हारा पैसा जो है वो अब तुमको मिल जाएगा, छूट गया है। You have been released, तुम्हें छोड़ दिया गया है, मुक्त कर दिया गया है। सो, यहाँ पर जज was forced to release Gandhi, उनको छोड़ दिया। When the court reconvened, अब क्या होता है, गांधी छूट गए, भीड़ वहाँ बाहर इंतजार कर रही है, जानना चाह रही है क्या हुआ, और उनको ये सब पता लगता है घटनाक्रम। और 2 घंटे बाद कोर्ट वापस बैठता है। टू रिकन्वीन मतलब वापस बैठना।
टू रिकन्वीन मतलब वापस बैठना। जब कोर्ट वापस बैठा, टू कन्वेन माने बुलाना। A meeting has been convened at two o'clock. A meeting has been convened at two o'clock and the meeting has been reconvened, मतलब मीटिंग दोबारा बुलाई गई है एट फोर ओ क्लॉक। तो रिकन्वेन मतलब पुनः बुलाना और टू कन्वेन माने बुलाना। So when the court reconvened, जब कोर्ट दोबारा बैठा, द जज said he would not deliver the judgment for several days. बेचारा हताश हो गया, बेचारा समझ नहीं पाया। दो घंटे में भी वो सोच नहीं पाया क्या करूँ। दो घंटे का उसने रिसेस दिया था, दो घंटे पूरे हुए, जज में वापस कुर्सी में आए और दो घंटे की सोच में उनके पास कुछ हल नहीं निकला कि क्या किया जाए समस्या का। गांधी को तो बेल में छोड़ दिया, लेकिन अब अपराध की सजा क्या दी जाए। जब उसे कुछ नहीं सूझा तो जज ने कहा कि ये कोर्ट जो है it will deliver the judgment, ये अपना फैसला कुछ दिनों बाद सुनाएगा। इसने अपना फैसला कुछ दिनों के लिए टाल दिया है। क्या मतलब इसका, क्यों टालना पड़ा? क्योंकि उनको समझ में नहीं आ रहा था क्या किया जाए, बड़ी अजीब स्थिति हो गई थी। और तो और उसने आगे कहा, Gandhi is allowed to remain at liberty. Gandhi स्वतंत्र रहने के लिए मुक्त हैं, गांधी स्वतंत्र रहेंगे, स्वतंत्र रहने की अनुमति दे दी, अर्थात कोई गिरफ्तारी नहीं होगी, कोई अपराध अभी उस पर साबित नहीं हुआ है, तो वो पूरी तरह स्वतंत्र हैं। मीन वाइल मतलब इस दौरान, इस बीच, जब तक, किस बीच, अभी से जब से कोर्ट बैठा है तब से लेके जब तक निर्णय नहीं आएगा, निर्णय आने में बहुत दिन लगेंगे। बहुत दिन क्यों लगेंगे? क्योंकि जज साहब खुद ही नहीं समझ पा रहे थे क्या निर्णय दूँ, तो बहुत दिन लगेंगे। तो इस दौरान गांधी स्वतंत्र हैं, मुक्त हैं, किसी तरह का बंधन नहीं है। So this way now see how the things are turning. As I said, it was a spontaneous reaction, बड़ा सहज, बड़ा सहज प्रदर्शन था। और भीड़ को रेगुलेट करने के लिए, नियंत्रित करने के लिए गांधी की मदद ली जाती है। That was the height of success.
हिदरटू मतलब अब तक, बैफल्ड माने चकरा जाना, प्लीड करना मतलब वकालत, प्लीड करना मतलब बहुत याचना करना, और प्लीडर मतलब वकील, क्योंकि उनको वो याचना करते हैं। किस चीज की याचना करते हैं? अपने क्लाइंट को निरपराध साबित करने की याचना करते हैं। कॉन्फ्लिक्ट माने टकराव, कॉन्शियंस मतलब अंतरात्मा। Now we come to the next phase of the incident. On the one hand, you had the scene from the court. On the other hand, Rajendra Prasad, Brij Kishore Babu, Maulana Mazharul Haq, and many other prominent lawyers. Prominent मतलब प्रसिद्ध, ऐसे वकील they had arrived from Bihar. अब बहुत सारे वकील आ गए। They conferred with Gandhi. To confer मतलब चर्चा करना, उसी से बना कॉन्फ्रेंस। और टू कॉन्फर मतलब अवार्ड देना। The degree of MA has been conferred on you, आपको एमए का अवार्ड दिया गया, कॉन्फर। और एक कॉन्फर मतलब होता है चर्चा करना, बातचीत करना किसी उद्देश्य से, उसी से बना conference. They conferred with Gandhi. Gandhi से उन्होंने चर्चा की। What would they do if he was sentenced to prison? Gandhi asked. Gandhi ने पूछा कि आप लोग क्या करेंगे यदि मुझे जेल भेज दिया गया तो? अर्थात गांधी जानना चाह रहे थे कि मेरे जेल में रहने की स्थिति में कुछ होता रहेगा कि नहीं, और होगा तो क्या होगा, ये उन्होंने वकील से पूछा। What would they do? They means the advocates, the lawyers, if he was sentenced to prison. To sentence मतलब सजा देना, मैंने आपको बताया। Why the senior lawyer replied, why? जो सीनियर लॉयर थे, बड़े जो नामी वकील थे, उन्होंने कहा क्यों? They had come to advise and help him. हम आपको सलाह देने और आपकी मदद करने के लिए आए हैं, तो ऐसा सवाल क्यों उठ रहा है? If he went to jail there will be nobody to advise. यदि आप जेल जाएँगे तो हम एडवाइस किसे देंगे? कोई भी नहीं रहेगा। तो हम लोग we would go back home, हम लोग घर वापस चले जाएँगे। बड़ा सीधा साधा सरल उत्तर वकीलों ने गांधी को दिया।
When Gandhi asked, what would you do when I am in jail? I am sentenced to jail. The vakil said very honestly, we have come here to advise you, to help you. When you will not be there, you will be in jail. Whom will we advise? We'll go back. What about the injustice to the sharecroppers? Gandhi demanded. Gandhi ने मांग की, गांधी ने कहा, ऐसा सुनने पर वकीलों से उन्होंने कहा what about the injustice जो शेयर क्रॉपर पर, जो फार्मर्स पे जो अन्याय हो रहा है उसका क्या होगा? आप लोग मेरे को एडवाइस देने आए, मेरी मदद करने के लिए आए और मैं जेल गया तो आप वापस चले जाएँगे, तो यहाँ जो इन पे अन्याय हो रहा है जिसके लिए मैं यहाँ आया हुआ हूँ उसका क्या होगा? The lawyer withdrew to consult. Gandhi के सवाल पर तो विथड्रॉ मतलब पीछे हटना। वकील लोग अब पीछे हट गए, पर्दे के पीछे चले गए, कंसल्ट किया, एक दूसरे से बातचीत की, चर्चा की गांधी के सवाल पर कि इन पर जो अन्याय हो रहा है इस पर क्या होगा, इसके बारे में आपका क्या कहना है। तो सब वकीलों ने सलाह मशवरा किया। They consulted each other. Rajendra Prasad has recorded the upshot. Doctor Rajendra Prasad ने उस पूरे घटनाक्रम का, इस पूरे कंसल्टेशन का लेखा जोखा रखा रखा है। ऐसा लुई फिशर का कहना। लुई फिशर ने कहा, he writes that Rajendra Prasad has recorded an upshot of this consultation. इस पूरे चर्चा का निष्कर्ष, निचोड़ राजेंद्र प्रसाद ने लिख के रखा है। They thought among themselves that Gandhi was a total stranger. Stranger माने अजनबी। राजेंद्र प्रसाद क्या लिखते हैं? He writes that these advocates thought that Gandhi was a total अजनबी। अपने बीच में उनको लगा कि गांधी तो पूरे अजनबी हैं हमारे लिए। And yet he was prepared to go to prison, और फिर भी वो जेल जाने के लिए तैयार है। इस जगह के लिए गांधी अजनबी है, गांधी का इस जगह से कुछ लेना देना नहीं, और फिर भी, येट मतलब फिर भी, और फिर भी गे वो गांधी जेल जाने को तैयार है। टू प्रिपेयर माने तैयार करना, टू बी प्रिपेयर्ड मतलब तैयार होना। तो Gandhi was prepared to go to prison for what? For the sake of, के लिए, फॉर the sake of मतलब के लिए।
किसानों के लिए एक अजनबी आदमी जिनका इन किसानों से इस जगह से कोई लेना देना नहीं, वो जेल जाने के लिए तैयार है। And if they on the other hand being not only resident of the adjoining areas but also those who claim to have served these peasants should go home, it would be shameful desertion. इस पूरे डिस्कशन का जो पर्दे के पीछे गांधी के सवाल को लेकर हुआ, उसका निचोड़ राजेंद्र प्रसाद लिखते हैं और वो कहते हैं, उन्होंने कहा कि एक और गांधी इन जो अजनबी हैं, जिनके लिए ये जगह अजनबी है, वो जेल जाने के लिए तैयार हैं। दूसरी ओर ये वकील जो न केवल आसपास के जिलों के निवासी हैं, ऑन the other hand दूसरी ओर, on the one hand, on the other hand, on the one hand you are a smart student, on the other hand you are quiet student. एक ओर तुम बहुत स्मार्ट विद्यार्थी हो, वहीं दूसरी ओर तुम बड़े शांत। So on the one hand and on the other hand. So on the one hand, Gandhi was stranger and yet he was willing to go to jail for them. On the other hand, the advocates of nearby places, resident of adjoining district, adjoining मतलब आसपास, adjoin, adjoining district, आसपास के जिलों के वकील, और साथ ही वो वकील जो अपने को कहते हैं, दावा करते हैं कि हम किसानों की सेवा करने के लिए आए हैं। कहते थे ना कि किसानों की सेवा हम करते हैं, कोर्ट में उनका केस लड़ते हैं। तो यदि किसानों की सेवा करने आए हो तो क्यों जा रहे हो? So the advocates felt our going will be bad because we are from adjoining district, we are from nearby places and we say that we are serving these peasants. और हम कहते हैं कि हम किसानों की सेवा कर रहे हैं, तो हम घर कैसे जाएँ? It would be shameful desertion. ये एक शर्मनाक डेजर्ट करना मतलब छोड़ देना, त्याग कर देना। किनको त्याग देना? किसानों को। दूसरे शब्दों में ये शर्मनाक घटना होगी, शर्मनाक धोखा होगा। अर्थात गांधी के सवाल पूछने पर कि मेरे जेल जाने पर आप क्या करेंगे, और जब उन्होंने कहा हम घर चले जाएँगे, तो गांधी ने कहा भाई फिर किसानों का क्या होगा। इस पर जब बहुत विचार विमर्श हुआ तो इनका दिमाग जागा और वकीलों को लगा कि नहीं भाई, जब गांधी जैसा आदमी जेल जाने को तैयार है इन अजनबी लोगों के लिए, अनजानों के लिए, तो हम लोग तो इन किसानों के साथ रहते हैं, उनकी सेवा करते हैं, तो हमारा जाना, इन किसानों को छोड़ देना, इन किसानों को परित्याग हटा देना और घर घर चले जाना एक बहुत बड़ा शर्मनाक धोखा होगा।
This is what Rajendra Prasad writes in his Upshots, as told by Louis Fischer. They accordingly went back to Gandhi. Accordingly means tadanusaar. Tadanusaar, they went back to Gandhi and told him they were ready to follow him into jail. Now see how the advocate changed their stand, how the minds of advocate changed, got changed. They told Gandhi, we are willing to go with you to jail for this purpose, to follow him into jail. We will not go back home. The battle of Champaran is won. Gandhi ने कहा चंपारण का युद्ध हम जीत गए। चंपारण की लड़ाई अब जीती जा चुकी है। The battle, battle माने छोटी लड़ाई, वॉर मतलब बहुत बड़ी लड़ाई जो जिसमें युद्ध होता है, वास्तव में खून खराबा बहुत होता है। तो the battle ये तो छोटी लड़ाई है, लेकिन लड़ाई तो है, अब हम जीत गए। जैसे ही वकीलों ने कहा कि हम आपके साथ जेल जाने को तैयार हैं, हम घर नहीं जाएँगे, this was another turning point. ये एक दूसरा बहुत बड़ा मोड़ था। गांधी एक्सक्लेम्ड, टू एक्सक्लेम मतलब बहुत खुशी से कुछ कहना, भाव विभोर होके कहना। गांधी ने भाव विभोर होकर कहा अब हमने लड़ाई जीत ली। अर्थात वकील have also come on my side, farmers are already on my side, that means my stand is correct. Then he took a piece of paper and divided groups into pairs and put down the order in which each pair was to court arrest. To court arrest मतलब कोर्ट का अर्थ यहाँ पे न्यायालय नहीं है। टू कोर्ट अरेस्ट मतलब गिरफ्तार होना, गिरफ्तार होना। ही कोर्टेड अरेस्ट मतलब उसने फिर गिरफ्तारी दी। जब उन्होंने कहा वकीलों ने हम आपके साथ जेल जाने के लिए तैयार हैं, तो गांधी ने कागज लिया, कागजों कागज में पेयर में वकीलों के नाम लिखे और उस क्रम में लिखे जिस क्रम में वो लोग जेल जाएँगे यदि जरूरत पड़ी तो। Divided the group of advocates into pairs, pair माने जोड़ी, and put down their order. Order मतलब आदेश नहीं, ऑर्डर माने क्रम, उनका क्रम लिखा, in which each pair was to court arrest. उन्होंने बकायदा लिख दिया कि कौन किस क्रम में जेल जाएगा यदि ऐसी नौबत आई तो। Several days later Gandhi received a written communication from magistrate. Several days, बहुत दिनों बाद, कई दिनों बाद गांधी को मैजिस्ट्रेट से एक लिखित संदेश मिलता है। कम्युनिकेशन मतलब संदेश।
लिखित संदेश मिलता है मैजिस्ट्रेट से, वही जिसने कहा था कि कई दिनों, कई दिन बाद मैं इस पे निर्णय दूँगा। उनको बताया गया that the lieutenant governor of the province had ordered the case to be dropped. उस कम्युनिकेशन में क्या लिखा था उस संदेश में कि जो लेफ्टिनेंट गवर्नर है, गवर्नर जनरल नहीं, <clears throat> लेफ्टिनेंट गवर्नर, उपराज्यपाल, उन्होंने आदेश दिया है कि गांधी के मामले, गांधी के विरुद्ध जो मामले हैं उसे निरस्त कर दिया गया, उसे निरस्त कर दिया जाए। Case to be dropped, drop मतलब गिराना, केस गिरा दिया जाए, अर्थात केस को रद्द माना जाए, निरस्त कर दिया जाए, के, केस ही नहीं बनता। कितनी बड़ी बात। Civil disobedience had triumphed. Civil मतलब सविनय। In a civil manner we I pleaded to my principal. इसी से बना है सिविलाइज्ड, सभ्य। तो सिविल मतलब सविनय, डिसोबीडियंस मतलब मैंने आपको बताया अवज्ञा, अवहेलना, विरोध। विनम्रता से विरोध करने का ये जो आंदोलन था वह विजयी हुआ। ट्रायम्फ माने विजय होना, ट्रायम्फ माने विजय होना। आधुनिक भारत में पहली बार सविनय अवज्ञा की विजय हुई। सविनय अवज्ञा। Lieutenant Governor of the province ordered the case to be dropped. Civil disobedience had triumphed. See the pronunciation, triumphed. T R I U M P H E D. सविनय अवज्ञा की विजय हुई। The first time in modern India. आधुनिक भारत में इस प्रकार पहली बार विनयपूर्वक आदेशों की अवहेलना की विजय हुई। अब घटनाक्रम दूसरा मोड़ लेता है। देखिए कैसे घटना एक के बाद एक चल रही है। Now Gandhi and the lawyers now proceeded to conduct a far flung enquiry. Far flung मतलब दूर दराज क्षेत्रों में व्यापक रूप से एक इंक्वायरी कराई। इंक्वायरी मतलब जाँच। दूर दराज इलाकों में बड़े व्यापक स्तर पर गांधी और वकीलों ने मिलकर, टू प्रोसीड मतलब आगे बढ़ना, योजना बनाना। Let us proceed with our decision, चलो अब अपने निर्णय के अनुसार अपन आगे बढ़ें।
तो गांधी और वकीलों ने एक व्यापक जाँच की योजना बनाई। किस बात की जाँच? Into the grievances of the farmers. Grievances मतलब उनकी शिकायतें, उनकी समस्याएँ। किसानों की समस्याओं और शिकायतों को लेकर एक व्यापक स्तर पर जाँच करेंगे हम, ऐसी उन्होंने योजना बनाई। Depositions by about 10,000 farmers were written down. Deposition मतलब बयान लिया जाना, बयान, डिपोजिशन। दस हजार से ज्यादा किसानों के बयान दर्ज किए गए। काश्तकारों के जो बयान दर्ज किए गए उनके साथ अन्य प्रमाण भी रखे गए, टिप्पणियाँ तैयार की गई। 10,000 farmers, they were written down, depositions and notes made on other evidences. Evidence माने प्रमाण, अन्य प्रमाणों पर नोट्स बनाए गए। अर्थात प्रमाणों के साथ अपनी जाँच को ये पूरी करना चाहते थे। मैनी डॉक्यूमेंट्स वर कलेक्टेड, बहुत सारे दस्तावेज इकट्ठे किए गए, जुटाए गए। The whole area throbbed with the activity of, वो जो पूरा एरिया था वह इन जांचकर्ताओं की गतिविधि और जमींदारों का विरोध, जितना ही जांचकर्ता जाँच कर रहे थे, किसानों से बयान ले रहे थे, उतना ही जमींदार गरमाते थे, गर्म हो रहे थे और जोरदार विरोध कर रहे थे। पर उसकी कोई चिंता गांधी और वकीलों को नहीं थी, क्योंकि किसानों की संख्या बहुत बड़ी, जमींदारों की संख्या कम होती है। दस्तावेज जुटाए गए। The whole area throbbed. To throb मतलब स्फूर्ति होना, थ्रॉबिंग विथ एनर्जी, पूरी एनर्जी तुम में दिखाई दे रही है, परिलक्षित हो रही है। So the whole area throbbed with activities of investigators. Investigator मतलब ये जांच करता, जो लोग किसानों से इंटरव्यू सवाल जवाब करके बयान लिखते थे, रिकॉर्ड इकट्ठे कर रहे थे, कागजात इकट्ठे कर रहे थे। और कागज रिकॉर्ड किसके खिलाफ थे? जमींदारों के खिलाफ थे। उनकी, उनकी जो, आ, उनके द्वारा जो अत्याचार किए गए थे कर के मामले में, टैक्स के मामले में, मनी कलेक्शन के मामले में, ब्याज के मामले में, ये सब का रिकॉर्ड दर्ज कर रहे थे। तो उतना ही जमींदार लोग विरोध कर रहे थे। So they were protesting vehemently vehemently मतलब उग्र रूप से, वेहीमेंटली ही प्रोटेस्टेड, बड़े उग्र रूप से उसने विरोध किया। He denied it vehemently. I told him you have stolen, but he denied it very vehemently. मैंने उससे कहा तुमने चोरी की है, तो उसने बहुत उग्र रूप से, बहुत जोरों से उसको, उसको नकारा। टू डिनाई करना मतलब नकारना। तो इस प्रकार वो जो पूरा क्षेत्र है, अब वहाँ पर दो गुट बड़े तेज, जमींदारों का, उनकी आवाज़, उनका विरोध, नाराजगी इन्वेस्टिगेटर्स के खिलाफ, और उसका खामियाजा इन किसानों को भुगतना पड़ रहा था। दूसरी ओर किसान लोग बयान देने में लगे हुए थे। तो पूरा माहौल एक अलग ढंग का हो गया था उस चंपारण जिले का, उस आ, मोतिहारी क्षेत्र का। Now we come to the next stage. ये घटना चल रही थी, ये घटनाक्रम हो रहा था। Now what does Louis Fischer write?